सोशल मीडिया यानि की वर्टसैप, ट्विटर, फेस्बुक, इंस्टाग्राम और बहुत सारे प्लैटफर्म्स यूँ तो बहुत अच्छा है, कम्यूनिकेशन का माध्यम है, अपनी बात कहने का माध्यम है, समबाद का माध्यम है, अपनों से जुडने का माध्यम है, अपनी बात को लोगों तक पहुँचाने का माध्यम है, अभिव्यक्ति का बहुत बड़ा माध्यम है, इसलिए इसका सदूपयोग करें, दूपयोग कदा भी न करें आपको ध्यान दिलाना है, सचेद करना है, सावधान करना है, बाखबर करना है कि सोशल मीडिया पर की हुई छोटी जिभी लापरवाही आपको जेल की सलाखों के पीछे भिजवा सकती है आपके उपर भारतिय दंडे बिधान की गंभीर धाराओं के तहर्ट Information Technology Act की गंभीर धाराओं के पहर्ट मुकदमा हो सकता है आपकी गिरफतारी हो सकती है और आप जेल जा सकते है जब आप जेल जाएंगे तो आपके माता पिता रोएंगे परिशान होंगे जब आप जेल जाएंगे तो आपके बच्चे परिशान होंगे आपके भाई बहन परिशान होंगे और इसलिए आपसे दरफास्त है कि कदा आप इस सोशल मीडिया का दूर्पे उग ना करें भड़काओ पोस्ट अपूस्ट और भ्रामक पोस्ट ऐसी पोस्ट जिसके बारे में आपको जानकारी नहीं है कि ये जही है ये घलत है उसको कताई सोशल मीडिया पे फारवर्ड ना करें लाइक शेयर ना करें ये तो आप परिशानी में पढ़ सकते हैं आज का जो माहौल है इस मताबिक है कि आप छोटी सी गल्ती आपको अपराधी बना सकती है आपको जेल के सलाकों के पीछे भेज सकती है इसलिए बतावर SSP प्रयाग राज मैं अपने प्रयाग राज जन्पदवासियों से अपील करता हूँ कि सोशल मीडिया का प्रयोग साधानी से करें कोई भी धामक पोस्ट भड़काओ साम परताइक सोहार बिगारने वाली पोस्ट को फारवर्ड ना करें उसको अपने तक ही रखें अगर कोई पोस्ट आ भी जाती है तो उसकी सूचना तब काल पुलिस हल्प लाइन नंबर्स पे पुलिस कंट्रोल नंबर्स पे पुलिस SSP के नंबर्स पे दें ताकि उस आदमे के खलाफ कारवाई की जा सकती है जिसने इस पोस्ट को वाइरल किया है आप कते इसमें हिस्सेदारी ना करें अनथा आप पर भी कारवाई की जा सकती है आप हमारे जिम्मदार नागरिक हैं शहरी हैं ग्रामीर हैं इसलिए आपको एचे ताउनी दी जाती ह आपको सचित किया जाता है ताकि आपके खिलाफ कारवाई करने की सरूरत ही ना पड़े वो जो उमीद है आप सभी का सवयोग मुलेगा धन्यवाद जैटें